हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। छठ पर्व में ठेकुआ का एक अलग ही महत्व है। इसे छठ पूजा में प्रसाद के रूप में बनाते हैं। यूपी, बिहार और झारखंड की यह एक पारंपरिक रेसिपी है जिसे आटा, गुड़ और घी से बनाया जाता है। हम इसे छठ पर्व में तो बनाते ही हैं, पर छठ पूजा के अलावा भी इसे आप किसी भी दिन बना सकते हैं। लेकिन अगर आपका ठेकुआ खस्ता और कुरकुरा नहीं बन पाता है और नरम हो जाता है तो आप इस टिप्स को फॉलो करें, आपका ठेकुआ बिल्कुल खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ। यहाँ पर मैंने 400 ग्राम गेहूं का आटा लिया है और जितना आटा लेंगे उसका आधा हमें गुड़ लेना है, यानी 200 ग्राम गुड़ लिया है मैंने। अगर आपको ठेकुआ चीनी का बनाना है तो गुड़ की जगह चीनी ले लें। और मोयन के लिए 4 टेबल स्पून घी लिया है। और आटा हमें थोड़ा मोटा जैसा ही लेना है। स्पेशली जब हम प्रसाद के लिए ठेकुआ बनाते हैं ना, तो गेहूं को ना थोड़ा मोटा ही चक्की में पिसवाते हैं, यानी थोड़ा मोटा ही आटा लेते हैं ठेकुआ के लिए। और अगर आप इसी तरह घर के लिए बना रहे हैं और आपके पास बारीक आटा है तो आप उसमें 2 टेबलस्पून सूजी डालकर भी ठेकुआ बना सकते हैं। आटा, गुड़ और घी, बस ठेकुआ बनाने के लिए यही बेसिक 3 चीज़ें लगती हैं। और फ्लेवर के लिए मैं ले रही हूँ 1 टेबलस्पून सौंफ, 3 बड़ी इलायची ली है काली वाली, और 1 टुकड़ा सूखा नारियल लिया है। इन तीनों का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है ठेकुआ में। सौंफ को दरदरा कूट लिया है, इलायची को भी देखिए कूट लिया है मैंने, और नारियल को बारीक काट लिया है। आप चाहें तो नारियल को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब गुड़ को चाकू की हेल्प से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं। मैंने इसे बारीक काट लिया है। अब इसमें हाफ कप गर्म पानी डाल दूंगी। अब इसे मेल्ट होने के लिए छोड़ देती हूँ। आप चाहें तो गुड़ और पानी को थोड़ी देर के लिए गैस पर रखकर भी मेल्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक बड़ी थाली ली है। अब मैं इसमें ये आटा डाल देती हूँ और ये 2 टेबल स्पून घी डाल दूँगी। अभी 2 स्पून ही ले रही हूँ। मोयन कम लगेगा तो और डाल दूँगी। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हमें आटे को इस तरह से हाथ से मसलते हुए मिक्स करना है ताकि घी आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। हमें मोयन इतना डालना है जिससे आटा अच्छे से बाइंड हो जाए। देखिए मुट्ठी बांधने पर यह भी बिखर रहा है, तो ये बाकी बचा हुआ घी भी डाल देती हूँ और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए मोयन अच्छे से मिक्स हो गया है और बाइंडिंग भी अच्छी हो रही है। टोटल 4 टेबल स्पून घी लगा है इसमें। अब मैं इसमें ये कटा हुआ नारियल डाल दूँगी, ये सौंफ और ये इलायची। अब इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
और गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया है। गुड़ में मैं हाफ कप पानी डाली थी ना, मुझे ज़्यादा पानी लग रहा था तो वन फोर्थ कप पानी मैंने निकाल लिया था। 200 ग्राम गुड़ में वन फोर्थ कप पानी लिया है और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल गाढ़ा जैसा ही हमें इसका सिरप चाहिए। ज़्यादा पतला रहेगा तो जो हम thekua बनाएंगे ना वो मीठा नहीं होगा। तो देखिए इसी तरह का गाढ़ा जैसा ही सिरप चाहिए हमें। देखिए गुड़ में कुछ इम्प्योरिटीज़ होते हैं तो एक स्ट्रेनर से छान कर ले लूँगी मैं इसका सिरप। एक साथ ज़्यादा नहीं डालूँगी, थोड़ा थोड़ा चाशनी डालकर हमें इसका एक सेमी टाइट डो बनाना है। बस इतना ही डालती हूँ अभी। पहले मिक्स कर लेती हूँ इसे, फिर से थोड़ा सा सिरप डालूँगी और मिक्स करूँगी। इसी तरह थोड़ा थोड़ा सिरप डालते हुए हमें इसका एक सेमी टाइट डो बनाना है। देखिए इस तरह से बाइंड कर लेना है आटे को। इतना ही टाइट डो रखना है हमें आटे का। बहुत ज़्यादा टाइट कर देंगे तो शेप देते वक्त दिक्कत आएगा और फ्राई करते वक्त भी टूटेगा, तो इस बात का आप ध्यान रखें। इसी तरह का डो हमें रखना है, ना ज़्यादा टाइट और ना ज़्यादा सॉफ्ट। अब पंद्रह मिनट के लिए ढक कर छोड़ देती हूँ ताकि आटा सेट हो जाए। पंद्रह मिनट हो गए हैं तो मैं देख लेती हूँ आटे को। आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब मैं इसकी एक छोटी लोई लूँगी इस तरह से। जब प्रसाद के लिए thekua बनाते हैं ना तो एक लकड़ी का सांचा आता है, यानी मोल्ड होता है लकड़ी का, उससे ही thekua पर डिज़ाइन बनाया जाता है। तो जब प्रसाद बनाते हैं ना तभी वो सांचा यूज़ किया जाता है हमारे यहाँ। और बाकी दिन जब आप thekua बनाएंगे ना तो इस तरह का कोई भी प्लास्टिक की टोकरी ले लें और उसके ऊपर ये लोई रखकर हल्का सा प्रेस कर देंगे। और देखिए कितनी सुंदर डिज़ाइन बन गई। हमें इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, देखिए इतना ही मोटा रखना है। मैं एक और दिखाती हूँ बनाकर। मुट्ठी से इस तरह बाइंड कर लें और हथेली के बीच में रखकर दबा दें और टोकरी के ऊपर इस तरह से रखकर हल्का सा प्रेस कर दें। देखिए इतना ही मोटा रखना है और किनारे से हल्का सा क्रैक्स आ रहे हैं तो समझिए कि इसका डो सही बना है। इसी तरह मैं सभी thekua को शेप दे दूंगी और देखिए मैंने सारा thekua को शेप दे दिया है। अब मैं इसे फ्राई कर लूँगी। thekua फ्राई करने के लिए मैंने एक मोटे तले की लोहे की कढ़ाई ली है। वैसे तो प्रसाद शुद्ध घी में ही बनता है, पर मैंने इसमें अभी रिफाइंड ऑयल डाला है। आप जब भी प्रसाद बनाएं शुद्ध घी से बनाएं। देखिए ऑयल गर्म हो गया है। फ्लेम को मैंने लो रखा हुआ है। आटे का एक छोटा टुकड़ा डालकर देख लेती हूँ। देखिए इसमें अच्छा झाग आ रहा है। तो बस इतना ही गरम ऑयल में मैं एक एक करके ठेकुआ डाल देती हूँ। जितना स्पेस है उस हिसाब से मैं डाल दूँगी। अभी इसे टच नहीं करूँगी, अभी एक तरफ से होने देती हूँ। एक बात का ध्यान रखें, बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हमें ठेकुआ फ्राई करना है। अगर फ्लेम हाई रखेंगे तो ठेकुआ ऊपर से तो लाल हो जाएगा पर अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसे लो फ्लेम पर ही धीरे धीरे फ्राई होने दें। देखिए झाग पहले से कम लग रहा है तो मैं एक एक करके पलट देती हूँ। इसे एकदम हल्के हाथों से पलटें क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट होता है। इसे बहुत ज़्यादा उलट पलट कर फ्राई नहीं करें, टूटने का डर होता है। बस दो चार बार ही उलट पलट कर इसे फ्राई करें। इसे गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लूँगी। स्टार्टिंग में तो ये सॉफ्ट लगता है पर ठंडा होने पर एकदम क्रिस्पी हो जाता है। देखिए इसका कलर मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए इसका कलर अच्छा गोल्डन दिखने लगा है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। अभी इसे झांझरे पर ही छोड़ देती हूँ। अभी प्लेट में नहीं रखूँगी, तब तक सेकेंड बैच डाल देती हूँ कढ़ाई में। अब पहले वाला ठेकुआ प्लेट में निकाल लेती हूँ। देखिए इस तरह से। अब इसे भी फर्स्ट बैच की तरह ही फ्राई कर लूँगी। आप सही माप से बनाएंगे ना तो ये बिल्कुल नहीं टूटेगा, लेकिन कहीं आपने मोयन ज़्यादा डाल दिया या मीठा ज़्यादा कर दिया तो इस केस में ठेकुआ फ्राई करते वक्त टूट सकता है। तो ठेकुआ बनाते वक्त आप सही माप का ध्यान रखें। वैसे तो सभी लेडीज़ को ठेकुआ बनाना आता है बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन जो बिगनर्स हैं जिन्हें सही माप का अंदाज नहीं है कि कितना आटा में कितना गुड़ डालना है या कितना मोयन डालना है, तो मैंने उन्हीं को ध्यान में रखकर ये रेसिपी बनाया है। उम्मीद करती हूँ आप सभी को ठेकुआ की रेसिपी पसंद आई होगी। और अगर रेसिपी पसंद आई है फ्रेंड्स तो एक लाइक ज़रूर कर दें और अपनी फैमिली, फ्रेंड्स और सोशल मीडिया पर ज़रूर शेयर कर दें। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है फ्रेंड्स। देखिए मैंने सारा ठेकुआ फ्राई कर लिया है। मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो आप भी इस तरह से ठेकुआ बनाकर अपने बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं या ट्रैवल पर भी ले जा सकती हैं। आप इसे बनाकर एयर टाइट कंटेनर में रख लें। ये पंद्रह से बीस दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ठेकुआ की रेसिपी कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।